Karnataka की ब्यूरोक्रेट लॉबी में तनाव की खबरें हैं। IPS अफसर D Roopa Moudgil और IAS officer Rohini Sindhuri ने एक दूसरे के खिलाफ भ्रष्टाचार और अन्य अधिकारियों को निजी तस्वीरें भेजने के आरोप लगाए हैं। शनिवार 18 February को D Roopa ने Rohini के खिलाफ 19 आरोप लगाए। इसमें भूमि रिकॉर्ड विभाग में अपने अधिकार का गलत इस्तेमाल करने, real estate में परिवारवाद, अघोषित संपत्ति और आईएएस अधिकारी DK Ravi की रहस्यमयी मौत में उनकी भूमिका जैसे आरोप शामिल हैं। DK Ravi 2009 बैच के आईएएस अधिकारी थे। रवि को एक ईमानदार अफसर माना जाता था। कोलार में अपनी पोस्टिंग के दौरान उन्होंने रेत माफिया के खिलाफ कार्रवाई की। इसके बाद उन्हें बेंगलुरु ट्रांसफर कर दिया गया, जहां उन्होंने वाणिज्यिक करों के लिए अतिरिक्त आयुक्त के रूप में काम किया। 16 मार्च 2015 की शाम रवि अपने बेंगलुरु के अपार्टमेंट के अंदर मृत पाए गए। यूपीएससी में 34 रैंक पाने वाले 34 साल के रवि का शरीर पंखे से लटका हुआ मिला। पुलिस ने शुरू में कहा कि प्रथम दृष्टया मामला आत्महत्या का लग रहा है, फिर भी रवि की मौत पर जमकर बयानबाजी हुई। Karnataka में कोलार, मांड्या और तुमकुरु बेल्ट में खूब विरोध प्रदर्शन भी हुए। प्रदर्शनों में यही बात सामने आई थी कि माफियाओं और ताकतवर लॉबी से उलझने की वजह से ही उन्होंने दबाव में आकर खुदकुशी कर ली। रवि का केस शुरू में Karnataka आपराधिक जांच विभाग ही संभाल रहा था, लेकिन रवि के परिवार, दोस्तों और समर्थकों के दबाव और विपक्षी पार्टियों की मांग के बाद तत्कालीन मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने केस सीबीआई को सौंप दिया। रवि की मौत के एक हफ्ते बाद सीबीआई को मामला सौंपा गया था और दो महीने बाद जांच एजेंसी ने रिपोर्ट दी कि रवि एक अनुचित real estate डील में शामिल थे। ब्यूरो ने जानकारी दी कि रवि और उनके एक साथी ने 50 एकड़ जमीन खरीदने के लिए पैसे उधार लिए थे ताकि वो अपना खुद का real estate बिजनेस शुरू कर सकें। हालांकि बिजनेस कभी शुरू नहीं हुआ क्योंकि जिस जमीन का सौदा हुआ था उसे मंजूरी नहीं मिली। सीबीआई ने तब कहा था कि इस विफल सौदे के पैसे वापस ना कर पाने की वजह से रवि ने आत्महत्या कर ली। हालांकि 20 महीने की जांच के बाद सीबीआई ने जांच की अंतिम रिपोर्ट पेश की और इस रिपोर्ट में कहा कि रवि ने व्यक्तिगत कारणों से खुद की जान ली थी और उन पर कोई बाहरी दबाव नहीं था। जांच के दौरान एक मुद्दा और उठा था, रवि और एक महिला आईएएस अधिकारी का प्रेम प्रसंग। ऐसी खबरें सामने आई थी कि रवि ने एक महिला आईएएस को कई मैसेजेस भेजे थे और ये एक तरफा प्रेम संबंध था। खबरें बनने लगीं कि एक तरफा प्रेम के दुख ने रवि को आत्महत्या के लिए बेबस कर दिया। बात मीडिया में कैसे आई? इस बात के लिए Karnataka हाईकोर्ट ने स्टेट पुलिस और सीआईडी को फटकार लगाई। कोर्ट ने कहा था कि जांच एजेंसी के पास से सबूत मीडिया में कैसे चले गए। पुलिस ने मीडिया से कहा था कि मैसेजेस की बात से लोगों ने खुद आगे की कहानी बना ली। अब इस आईएएस बनाम आईपीएस मामले में भी ये मुद्दा उठ गया है। IPS D Roopa ने अपने इल्जामातों में दावा किया है कि आईएएस सिंदूरी उन्हें ब्लॉक कर सकती थी, लेकिन उन्होंने नहीं किया। लिखा, दिवंगत आईएएस अधिकारी DK Ravi एक सज्जन व्यक्ति थे। सीबीआई की रिपोर्ट में उनकी चैट का जिक्र है।
जैसे ही चीज़ें नियंत्रण से बाहर हो गईं, सिंदूरी उन्हें ब्लॉक कर सकती थीं। उन्होंने उन्हें स्थायी रूप से ब्लॉक नहीं किया था और कई अन्य लोगों को लगता है कि उन्हें ब्लॉक नहीं करना उन्हें आगे बढ़ने का बढ़ावा देता रहा। आगे Karnataka के इस हाई प्रोफाइल मामले में जो भी अपडेट आएंगे हम आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। आपके लिए तमाम जानकारी लेकर आए हैं हमारे साथी सोम। मेरा नाम दिव्यांशी सुमराव है। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।